अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।
दर्शकों, जय हिंद, जय भारत। आशा करते हैं घरों में सुरक्षित होंगे, अच्छा जीवन व्यतीत कर रहे होंगे। जी हाँ, धीरे धीरे लॉकडाउन को अनलॉक करने की प्रक्रिया शुरू हो गई है और एक अच्छी खबर हमेशा ये सामने आ रही है कि Haryana में कोरोना के मामले दिन ब दिन घटते जा रहे हैं। आज अमूमन तौर पर जब लॉकडाउन लगा था तो Haryana में दस हज़ार से पार केसेस आ रहे थे, वहीं यमुनानगर में चार सौ से पार केसेस आया करते थे। लेकिन अब जब लॉकडाउन धीरे-धीरे अनलॉक हो रहा है, लॉकडाउन की प्रक्रिया धीरे-धीरे अनलॉकिंग की प्रक्रिया की तरफ बढ़ रही है, तो आप सभी को जानकर खुशी होगी कि Haryana में पिछले दिनों से तीन साढ़े तीन हजार मामले सामने आ रहे हैं। वहीं यमुनानगर में भी जो मामले हैं उनकी रफ्तार डेढ़ सौ से दो सौ के बीच में हो गए हैं। कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी रेट जो है वो घट रहा है और जो लोग हैं समझ रहे हैं और कहीं ना कहीं जो सरकार के द्वारा जो नियम बनाए गए थे, कानून बनाए गए थे, लॉकडाउन की प्रक्रिया की गई थी, उसके चलते आप सभी को बता दें कि कहीं ना कहीं जो चीजें हैं वो काफी साफ होती हुई नजर आ रही है। आप सभी को बता दें इस समय मौजूद हूं Haryana के जिले यमुनानगर से, जहां पर आप सभी को लाइव तस्वीरें दिखाने का जो काम मैं कर रहा हूं। आप सभी से अनुरोध है वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। आज हम बात करेंगे सैनिटाइजर के मुद्दे पर। जी हां, वैसे तो सैनिटाइजर को रामबाण माना गया है। कोरोना काल में जो सैनिटाइजर है वो एक तरह की नेसेसिटी घोषित कर दी गई थी और कहीं ना कहीं अमूमन हम लोग हर बार हाथ नहीं धो पाते, कई बार संसाधनों की कमी से हाथ नहीं धो पाते, कई बार चीजों से वजह से हाथ नहीं धो पाते, कई बार हमारे पास रिसोर्सेज नहीं होते तो हाथ नहीं धो पाते। लेकिन आप सभी को बता दें कि सैनिटाइजर एक ऐसी चीज है जिसको हम लोग जो दो से चार ड्रॉपलेट्स अपने हाथ पर लेते हैं, उसको रब करते हैं, तो उसके अंदर बताया जाता है निन्यानवे पॉइंट नाइन परसेंट ऐसे जो जीवाश्म होती है, जो कीटाणु होते हैं, वो मर जाते हैं और कहीं ना कहीं वो उतना ही लाभदायक होते हैं जितना कि एक हाथ धोना लाभदायक होता है। लेकिन कहीं ना कहीं गलत इस्तेमाल या सही तरीके से इस्तेमाल ना करना ये जानलेवा भी हो जाता है। जी आप सभी को बता दें कि सैनिटाइजर में अप्रॉक्सीमेटली अल्कोहल की अवेलेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है और अब जो अल्कोहल है, मैं बताना चाहूँगा जो अल्कोहल है काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आप सभी को बताना चाहूँगा कि जो अल्कोहल होता है वो काफ़ी फायर को अट्रैक्ट करता है, यानी कि अग्नि को अट्रैक्ट करता है और कहीं ना कहीं जो वो फायर इनफ्लेमेबल होता है, जल्दी से जो अग्नि को कनेक्ट करता है, अट्रैक्ट करता है और कहीं ना कहीं हादसे हो जाते हैं। आप सभी को बताएंगे यमुनानगर में एक बड़ा हादसा सैनिटाइजर की वजह से सामने आया है। आप सभी को बताने का प्रयास करेंगे कि सरोजनी कॉलोनी निवासी पचास साल के विनेश की आग लगने से, जी हां, सैनिटाइजर की वजह से आग लगने से परिस्थितियों में मौत हो गई है। ये मामला और वहीं आप सभी को बता दें, इस समय मौजूद है Haryana के जिले यमुनानगर में, जहां पर एक मामला ऐसा ही सैनिटाइजर की लापरवाही से मृत्यु का सामने आता है। सरोजनी कॉलोनी निवासी 50 साल के विनेश की आग लगने से, जी हां, सैनिटाइजर के वजह से आग लगने से मृत्यु हो जाती है। और वहीं गांधीनगर के एसएचओ जो वहां पर इंचार्ज होते हैं, उनका कहना है कि मृतक के परिजनों ने जो बयान दिया है वो बयान उनका इस प्रकार है, मैं पढ़ के सुना देता हूं। मृतक के परिजनों ने बयान दिया है कि सैनिटाइजर की बड़ी कैन लेकर आए थे और उसको छोटी बोतलों में डाला जा रहा था। विनेश स्मोकिंग कर रहा था और सैनिटाइजर में आग लग गई। इसमें खुद को बचाते समय कुछ सैनिटाइजर उनके ऊपर गिर गया और जिससे आग भड़क गई और गंभीर हालत में जब उसे यमुनानगर के निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया तो उसने वहां पर दम तोड़ दिया। आप सभी को बता रहे हैं कि ये जो बयान है, ये बयान पुलिस के द्वारा मृतक के परिवार के द्वारा दिए गए हैं कि जो बड़ी कैन होती है 5 लीटर की कैन, उस 5 लीटर की बोतल से छोटी-छोटी बोतल में वो व्यक्ति जो मृत हो चुका है वो डाल रहा था और डालते वक्त सिगरेट का, जी हाँ मैं कह रहा हूँ सिगरेट का वो इस्तेमाल कर रहे थे, जिसके कारण जो उनकी मृत्यु हो जाती है। वो अपने आप को बचाने की कोशिश करते हैं लेकिन बचाने के साथ-साथ नहीं बचा पाते और कहीं ना कहीं वहां पर जो सारा सैनिटाइजर होता है वो वहां पर आसपास उन पर गिर जाता है, जिसके कारण उनकी बॉडी झुलस जाती है। आप सभी से अनुरोध, वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। इस वीडियो को शेयर करने का एक माध्यम हम लोग आप सभी के सामने लेकर आए हैं और आप सभी को बताना चाहेंगे कि इस वीडियो को शेयर करने से लोगों के अंदर जागरूकता आएगी। जिस तरह से कोई माताएं बहनें हैं, घरों में काम किया करती हैं, वो कई बार सैनिटाइजर लगा लेती हैं और चूल्हे पर चली जाती हैं, लेकिन आप सभी को बता दें सैनिटाइजर लगाने के बाद आपको डायरेक्ट आग के सामने नहीं आना है, चूल्हे के सामने नहीं आना है, मंदिर की पूजा नहीं करनी है। जो भी चीज आप आग के साथ करती हैं वो आपने कार्य नहीं करना अगर आपने सैनिटाइजर हाथ में लगाया हुआ है तो। अगर इस प्रकार की चीजें आप करती हैं, अगर इस प्रकार की चीजें आप करने का प्रयास करती हैं तो कहीं ना कहीं आपकी बॉडी को भी जलने का खतरा रहता है, क्योंकि सैनिटाइजर में अप्रोक्सीमेटली सारा अल्कोहल पाया जाता है और अल्कोहल जो है हाईली इन्फ्लेमेबल होता है, यानी कि बहुत जल्दी अट्रैक्ट करता है अग्नि को। आप सभी को बता दें कि आज अमूमन तौर पर हम लोगों को कहते हैं कि सैनिटाइजर है ज़रूरी, दो गज की दूरी है ज़रूरी, लेकिन तमाम सावधानियां रखनी पड़ रही है। आज एक परिवार ने अपने बच्चे को खो दिया है। व्यवसाय से वो डॉक्टर थे, उनका लड़का भी डॉक्टरी कर रहा था और अपने पिता का क्लिनिक में साथ दे रहा था, लेकिन कहीं ना कहीं सिगरेट पीते वक्त ये बात सामने आई है, सिगरेट पीते वक्त वो ये अल्कोहल की प्रक्रिया कर रहे थे। कई बार हम लोग भी इन चीज़ों को नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन देखिए थोड़ी सी सावधानी हटी, दुर्घटना घटी। ये वाक्य आज सच होता हुआ नजर आ रहा है। आप सभी से अनुरोध कि जब भी, भी आप सैनिटाइजर लगाएं उसके बाद आप लोग आग से रिलेटेड कोई काम ना कीजिए, अपने बच्चों को सैनिटाइजर लगवाएं तो पूजा पाठ ना करने जाएं, जोत बत्ती ना करें, माताएं बहनें खाना ना पकाएं, कोई भी किसी प्रकार की ऐसी चीज़ें ना करें, क्योंकि ऐसे मामले आज नहीं बल्कि पहले भी मामले सामने आए थे। लेकिन आप सभी को हम लोगों का कर्तव्य बनता है कि हर जानकारी से अवगत कराएं और आप सभी को बता दें कि उन्होंने तो अपने घर का चिराग जो है खो दिया है, उनकी वजह से उनकी मृत्यु हो गई है। वहीं परिवारजनों ने कहा है कि ये महज एक हादसा है और हादसे के चलते ही उनके बेटे की जो है मृत्यु हो गई है और महज हादसे के चलते ही ये केस जो है दर्ज कर लिया गया है। वहीं उनके द्वारा बताया गया है जसबीर सिंह के द्वारा कि मृतकों का जो बयान है, बयान भी दर्ज कर लिया गया है। चैनल की अपील आप सभी से है कि सैनिटाइजर का उपयोग करते वक्त आप कभी भी कोई भी आग से रिलेटेड, फायर से रिलेटेड कोई काम ऐसा ना कीजिए, क्योंकि अगर आप करते हैं तो कहीं ना कहीं आप लोगों को भी जान माल का खतरा होता है। ये बड़ी खबर यमुनानगर से सामने आई थी। सरोजनी कॉलोनी निवासी थे जो कि सिगरेट पीते समय बड़ी बोतल से छोटी बोतल में सैनिटाइजर डाल रहे थे और कहीं ना कहीं सैनिटाइजर डालते वक्त उनकी सिगरेट के कारण उनकी लौ से आग लग जाती है और वो झुलस जाते हैं और बचाने के चक्कर में आसपास का सैनिटाइजर भी उन पर गिर जाता है, जिनसे उनकी मृत्यु हो जाती है। निजी अस्पताल में उन्हें भर्ती कराया जाता है, जहां पर उन्हें मृत घोषित कर दिया गया जाता है और उसके बाद उनका जो पोस्टमार्टम है वो चल के प्रक्रिया होती है। आप सभी से अनुरोध है, हम जरूर कहना चाहेंगे आप सभी को कि अपने घरों में रहिए, सुरक्षित रहिए और आप सभी से अनुरोध कि वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि वीडियो को शेयर करना बहुत जरूरी है ताकि आम लोगों तक, आम जनता तक इस प्रकार की जो है चीजें पहुंच सके कि कभी भी सैनिटाइजर का प्रयोग कीजिए तो उसके तुरंत बाद कोई भी आग से संबंधित कार्यक्रम ना कीजिए। आप देख रहे हैं IBN24 और मैं हूं संयम यमुनानगर से आप सभी के लिए। वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। नमस्कार।